दिल्ली में करोना के केसेज काफी तेजी से बढ़ रहे हैं देश भर में करोना के केसेज तेजी से बढ़ रहे हैं और दिल्ली में भी पिछले कुछ दिनों से करोना के केसेज बढ़ रहे हैं 16 मार्च को दिल्ली में लगबग 425 केस थे और आज कल की रिपोर्ट अभी थोड़ी देर में अभी जारी होने वाली है उसमें आज जो रिपोर्ट जारी होगी उसमें 3,583 केसेज है एक तरह से दिल्ली जैसे मैंने हमेशा कहा है कि दिल्ली ने सबसे ज़्यादा मुश्किल करोना की स्थिती को एंकाउंटर किया है दिल्ली के लिए ये चौथी वेव है देश के लिए ये दूसरी वेव हो सकती है लेकिन दिल्ली में दिल्ली के लिए ये चौथी वेव है, चौथी पीक हम लोग एंकाउंटर कर रहे हैं लेकिन ये वाली पीक में जो देखने को मिला है कि exponentially increase हो रहा है, बहुत तेजी से केसे, दिन बदिन इतनी तेजी के साथ केसे बढ़ते जा रहे हैं ये चिंता का विशह है, लेकिन घबराने के जरूरत नहीं है, हम सरकार में इस थिती के उपर पूरी नज़र रखे हुएं और जो भी उचित कदम उठाने के जरूरत है, वो सबी कदम हम लोग उठा रहे हैं इसको पूरा जो डेटा हम लोगों ने देखा है, उसके साथ से ये केसे तो बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं लेकिन इस बार ये जो करोना की चौथी वेव आई है ये पिछली वेव से कम सीरियस हैं, कम सीरियस मतलब की एक तो मौतें काफी कम हो रही हैं और दूसरा लोगों को अस्पताल में और लोगों को आईस्यू में जो भरती होते हैं वो काफी पिछले मौत उसके मुकाबले काफी कम हैं हम ये देख रहे थे कि अक्टूबर के महीने में जब लगबग इतने ही केस तीन-चार हजार केसे डेली आ रहे थे उस वक्त आईस्यू में लगबग सत्रा सो के करीब पेशेंट से और आज लगबग आठ सो के करीब 50 परसेंट के करीब पेशेंट से उन दिनों में जब डेली तीन-चार हजार केसे जा रहे थे चालिस के करीब मौत डेली हो रही थी आज दस बारा के करीब मौत डेली हो रही है तो अभी ये वाली जो वेव आई है ये पिछली वाली वेव के मुकाबले में कम सीरियस है कि लोगों को कम अस्पताल जाना पड़ रहा है होम आईसोलेशन में लोगों का इलाज अच्छे से हो रहा है अभी जो स्थिती है सरकार में लोगडाउन किसी भी तरह का करने का कोई विचार नहीं है हम स्थिती पे नज़र रख्यों है भविश्य में अगर जरूरत कभी पड़ेगी तो मैं आप से बाच्चीत करके ऐसा कोई निरने लिया जाएगा लेकिन अभी फिलहाल कोई लोगडाउन करने का सरकार का निरने नहीं ऐसे सरकार का विचार नहीं है लेकिन आज हमने मीटिंग करके ये देखा कि अस्पतालों में और कितनी विवस्था करने की जरूरत है ताकि अगर लोग बिमार हों और वो अस्पताल में एडमिट होना चाहें तो ambulance की विवस्था, अस्पताल की विवस्था, ventilator की विवस्था, oxygen की विवस्था और ICU की विवस्था ये सारी विवस्थाओं के ओपर आज हम लोगों ने विचार किया है और इसके लिए पूरा प्लैन तयार किया है कि कैसे कैसे किन किन स्टेजेज के अंदर ICU के बेट्स बढ़ाए जाएंगे कब-कब प्राइवेट अस्पतालों के अंदर ICU के बेट्स बढ़ाए जाएंगे कब-कब सरकारी हस्पतालों के अंदर कितने-कितने बढ़ाए जाएंगे उसकी हम लोगों ने पूरी प्लाइनिंग की है तो हॉस्पिटल मैनेजमेंट, हेल्थ मैनेजमेंट पूरा सिस्टम जो है जिसमें हम हमेशा कहते हैं टेस्ट, ट्रेसिंग, एंड आइसोलेशन उसको बहुत अग्रेसिवली अब किया जा रहा है और जहां जहां कंटेन्मेंट जोन्स बनाने की ज़रूरत है वहां कंटेन्मेंट जोन्स बनाए जाएंगे और इसको फैलने से रोकने की कोशिश की जाएगी लेकिन इसमें सरकार का रोल तो शायद बहुत कम है सबसे बड़ा रोल जनता का है सबसे बड़ा रोल आपका है हम दिल्ली वालों ने पिछली तीन पीक्स को कितनी खुबसूरती के साथ टैकल किया और हम कामियाब हुए मैं आज आप से सबसे हाथ जोड़ के प्राथना करता हूँ कि फिर से वापस मास्क पहनना चालू कर दीजिए इसको मास्क को यही एक चीज है मास्क पहनना, सोशल डिस्टेंसिंग और अपने हाथ लगातार धोना यह अगर हम करेंगे तो इसको फैलने से रोख सकते हैं दूसरी चीज है हॉस्पिटल मैनेजमेंट कि अगर हम बिमार हो जाएं तो हमारे लिए उचित हॉस्पिटल में जगे होनी चाहिए हमारे अच्छा इलाज होना चाहिए उसके उपर सरकार उचित कदम उठा रही है और तीसरा है वैक्सिनेशन वैक्सिनेशन के उपर सरकार पूरा ध्यान दे रही है हमें लगता है कि जितना ज़ादा वैक्सिनेशन किया जाएगा उतना ज़ादा इस बिमारी पे काबू पाया जा सकता है हमें खुशी है कि केंदर सरकार ने एक अपरेल से 45 साल से उपर की उम्रवालों के वैक्सिनेशन की इजाज़त दे दी है कल हम लोगों ने 71,000 दिल्ली में 71,000 हमारी केपैसिटी अब 96,000 की हो गई है 71,000 वैक्सिनेशन की है हमें दो दिक्कते आ रही है एक तो ये कि केंदर सरकार ने गाइडलाइन की है कि जहां भी वैक्सिनेशन होगा वो केवल और केवल अस्पताल या हेल्थ फैसिलिटीज के अंदर हो सकता है उसमें शुरू में ये डर था कि अगर वैक्सिनेशन के कुछ साइड इफेक्ट हो गए कोई रियक्शन हो गया तो वहां पर तुरंट कोई फैसिलिटी होनी चाहिए ताए कि उसका इलाज किया जा सकते है लेकिन अब तो चार महीने हो गए तीन महीने हो गए लगबग वैक्सिनेशन करते हुए कल बता रहे हैं 71,000 हमने वैक्सिनेशन किये जिसमें चार लोगों को थोड़ा बहुत वो हुआ रियक्शन वगेरा और वो ठीक हो गए घंटे-दो घंटे के अंदर वो लोग ठीक हो गए तो अब ये तो सामने आगया कि ये सेफ है तो अगर ये सेफ है तो केंद्र सरकार अगर हमें मास लेवल पर वैक्सिनेशन करना एलाव करे तो हम कम्यूनिटी सेंटर्स में हैं स्कूलों के अंदर मतलब कई सौ हजारों हम फैसिलिटीज क्रियेट करके इसको युद्ध स्तर के उपर वैक्सिनेशन ड्राइव शुरू कर सकते हैं और अगर युद्ध स्तर के ओपर वैक्सिनेशन ड्राइव शुरूप की गई तो मुझे लगता है कि करोना को कंट्रोल करने में हम लोगों को मदद मिलेगी उसके पूरी इसके बारे में उचित विवस्था की जा सकते हैं कि जहां जहां करेंगे हम एम्बूलेंस का इंतजाम कर दें उनको अगर किसी को बाइचांस कोई रियाक्शन वगरा होता है तो उसको देख बाहल करने का इंतजाम किया जा सकता है लेकिन अगर हम नॉन हेल्थ फैसिलिटीज में अलाव नहीं करेंगे तो इसकी एक सीमा है जिसके बियॉंड हम नहीं जा पाएंगे और दूसरा को इससे निजात मिल सके करोना से निजात मिल सके तो मैं उमीद करता हूं कि केंदर सरकार इसको पूरे गौर करेगी और युद्ध स्थर के ऊपर राज्य सरकारों को अपने स्थर पे वैक्सिनेशन करने की इजाज़त देगी और अंत में मैं जनता से अपील करना चाहता हूं कि दिल्ली की जनता ने बड़े-बड़े काम करके दिखाएं और ये चौथी वेव भी हम लोग जरूर इस पे काबू पाएंगे लेकिन आपसे फिर से अपील है कि मास्क जरूर पहनिये सोशल डिस्टेंसिंग कीजिए और अपने हाथों को लगातार साबून से या सैनिटाइजर से साफ करते रहिए बहुत बहुत शुक्ते